RCI education hub online classes में आपका स्वागत। प्यारे विद्यार्थियों, हम तीसरा चैप्टर शुरू कर रहे हैं, चुनाव व प्रतिनिधित्व है। सबसे पहले देखिए चुनाव क्या है। प्रतिनिधियों को चुनने की विधि को निर्वाचन या चुनाव कहते हैं। अर्थात हमारे द्वारा जो प्रतिनिधि चुने जाते हैं वो किस प्रोसेस से, किस प्रक्रिया के द्वारा चुने जाते हैं, उसी प्रक्रिया को चुनाव या निर्वाचन का नाम दिया जाता है। शासन का वह रूप जिसमें शासकों का चुनाव जनता करती है लोकतंत्र कहलाता है। लोकतंत्र दो प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। लोकतंत्र के दो प्रकार हैं। लोकतंत्र के प्रकार, पहला है प्रत्यक्ष लोकतंत्र, प्रत्यक्ष लोकतंत्र, और दूसरा है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। प्रत्यक्ष लोकतंत्र के दो प्रकार हैं। लोकतंत्र जनता का शासन है जिसमें जनता ही प्रतिनिधि चुनती है और चुने गए प्रतिनिधि सरकार चलाते हैं। इस प्रकार लोकतंत्र के दो प्रकार हैं, प्रत्यक्ष लोकतंत्र और दूसरा है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में एवं सरकार चलाने में, प्रत्यक्ष लोकतंत्र में लोग सरकार चलाने के लिए सीधे रूप से भाग लेते हैं। प्राचीन यूनान में नगर राज्य प्रत्यक्ष लोकतंत्र के उदाहरण है। प्राचीन यूनान के राज्य लोकतंत्र प्रत्यक्ष लोकतंत्र के उदाहरण है और आज की जो ग्राम सभा है वो भी प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है। अर्थात रोजमर्रा के कार्यों में भाग लेना, सरकारी कार्यों में भाग लेना प्रत्यक्ष रूप से। यूँ दोबारा सुनिए अपनी इस बात को, प्रत्यक्ष लोकतंत्र में नागरिक स्वयं दिन प्रतिदिन के कार्यों में भाग लेते हैं और यूनान के प्राचीन नगरराज्य इसके उदाहरण है। भारत में लोकसभा, भारत में ग्राम सभा इसका एक उदाहरण है। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र जनता के द्वारा प्रतिनिधियों द्वारा चलने वाला शासन, जनता के प्रतिनिधियों द्वारा चलने वाला शासन अप्रत्यक्ष लोकतंत्र कहलाता है। इस लोकतंत्र में अप्रत्यक्ष रूप से अपने निर्वाचित प्रतिनिधियों के माध्यम से शामिल होते हैं, इसलिए इसे प्रतिनिधित्वात्मक लोकतंत्र भी कहा जाता है। भारत में चुनाव व्यवस्था, फिर से देखिए एक बार दोबारा से, लोकतंत्र के दो प्रकार हैं, प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में नागरिक दिन प्रतिदिन के कार्य में स्वयं सीधे रूप से भाग लेते हैं, जैसे यूनान के प्राचीन राज्य या फिर भारत की ग्राम सभा इसका स्पष्ट उदाहरण है। इसी प्रकार अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में नागरिक डायरेक्ट रूप से भाग नहीं लेकर प्रतिनिधियों के माध्यम से भाग लेते हैं, यानी कि सबसे पहले हम प्रतिनिधि चुनते हैं और हमारे द्वारा चुने गए जो प्रतिनिधि हैं वो फिर सरकार चलाते हैं। तो इस रूप को प्रतिनिध्यात्मक लोकतंत्र भी कहा जाता है। अब नेक्स्ट टॉपिक है भारत में चुनाव व्यवस्था। भारत में चुनाव व्यवस्था, भारत में चुनाव व्यवस्था।
भारत में चुनाव व्यवस्था, भारत में निर्वाचन की दो प्रणालियों को स्वीकार किया गया है, मुख्य रूप से दो प्रणालियों को। एक तो पहली है सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली। भारत की चुनाव व्यवस्था में दो प्रकार की निर्वाचन प्रणाली को स्वीकार किया गया है। प्रथम निर्वाचन प्रणाली है सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली, सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली, जीत वाली प्रणाली, सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली अर्थात जो सबसे आगे वही जीते भी इस प्रणाली का नाम है। और इसी प्रणाली को first past the post system भी कहा जाता है। First past the post system. फिर से देखें एक बार, भारत की चुनाव व्यवस्था की बात करें तो इसमें दो प्रकार की निर्वाचन प्रणाली को स्वीकार किया गया है। पहली जो प्रणाली है वो है सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली, जिसको जो सबसे आगे वही जीते प्रणाली भी कहा जाता है। इसे ही बहुलवादी व्यवस्था भी कहते हैं और इसी का नाम है first past the post system, यानी कि जो सबसे आगे वही जीते। यानी कि एक निर्वाचन क्षेत्र में कई प्रतिनिधि चुनाव लड़ते हैं और उन प्रतिनिधियों में जो प्रतिनिधि सबसे ज़्यादा वोट प्राप्त करता है उसको विजयी बना दिया जाता है। इसी प्रणाली को कहा जाता है सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली। और इस प्रणाली में ज़रूरी नहीं है कि प्रत्याशी को बहुमत मिले, इसमें तो चाहे एक मत ही ज़्यादा हो उसी की जीत निश्चित है। तो इस प्रणाली को भारत के अधिकांश चुनाव में अपनाया गया है। अर्थात इस प्रणाली में उम्मीदवार जो अन्य प्रत्याशी चुनावी मैदान में आगे निकल जाता है उसी की विजय होती है। और इसी प्रणाली को ध्यान में रखते हुए भारत में संपूर्ण देश को 543 निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया गया है और प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र से एक प्रतिनिधि चुना जाता है और निर्वाचन क्षेत्र में जिस प्रत्याशी को सबसे ज़्यादा वोट प्राप्त हैं उसी को विजयी बना दिया जाता है। फिर से देखें एक बार भारत में चुनाव व्यवस्था। भारत में चुनाव व्यवस्था के अंतर्गत बात करें तो निर्वाचन की दो प्रणालियां हैं। पहली है सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली। इस प्रणाली को ध्यान में रखते हुए भारत में संपूर्ण देश को 543 निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया गया है और प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र से एक प्रतिनिधि चुना जाता है और जिस निर्वाचन क्षेत्र में जो प्रतिनिधि सबसे ज़्यादा वोट प्राप्त करता है उसी को विजयी बना दिया जाता है। ये प्रणाली बहुत ही सरल और सुगम है और आम आदमी के समझ में आ जाती है। इसलिए इस प्रणाली को भारत के संविधान निर्माताओं ने इसलिए लागू किया कि आम आदमी के समझ में आने से इसी में कठिनाइयाँ कम महसूस होती हैं, इसलिए संविधान निर्माताओं ने इस प्रणाली को स्वीकार किया था। दूसरी प्रणाली है समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली, जो थोड़ा जटिल प्रणाली है, जो सिर्फ कुछ राज्यसभा के सदस्यों के लिए, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए ही अपनाई जाती है। जैसे समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली, समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। इस प्रणाली के अंतर्गत प्रत्येक पार्टी यानी कि प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी या प्रत्येक राजनीतिक दल चुनाव से पहले अपने प्रत्याशियों की एक प्राथमिकता सूची जारी करता है और अपने उतने ही प्रत्याशियों को उस प्राथमिकता सूची से चुन लेती है जितनी सीटों का उसे कोटा दिया जाता है। चुनाव की इसी व्यवस्था को समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली कहते हैं। फिर से देखें एक बार, प्रत्येक पार्टी चुनाव से पहले अपने प्रत्याशियों की एक प्राथमिकता सूची जारी करती है और उस प्राथमिकता सूची में उतने ही प्रत्याशियों को चुन लेती है जितना प्रतिशत कोटा उसे मतों का मिलता है। इसी प्रणाली को समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली कहते हैं। इस प्रणाली में किसी पार्टी को उतनी ही प्रतिशत सीटें मिलती हैं जितने प्रतिशत उसने वोट प्राप्त किए हैं। समानुपातिक प्रतिनिधित्व के भी दो प्रकार हैं। कुछ देशों जैसे इजराइल, नीदरलैंड में पूरे देश को ही एक निर्वाचन क्षेत्र मान लिया जाता है और प्रत्येक पार्टी को राष्ट्रीय चुनाव में प्राप्त वोटों के अनुपात में ही सीटें दी जाती हैं। दूसरी ओर अर्जेंटीना और पुर्तगाल में पूरे देश को बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है और उन क्षेत्रों से कई प्रत्याशियों का चुनाव किया जाता है। अब अपन बात करेंगे, क्योंकि दोनों प्रणालियों को हमने पढ़ लिया है। सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली क्या है हमने अध्ययन कर लिया, दूसरी है समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली, इसका भी हमने अध्ययन कर लिया। अब इन दोनों में अपन तुलनात्मक रूप से अंतर खोजने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले अपन देखेंगे सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली और समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली में अंतर क्या है। आपको बता दूं कि राष्ट्रपति के चुनाव और राज्यसभा के चुनाव में ही समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली अपनाई जाती है। बाकी अधिकांश चुनाव में कौन सी प्रणाली अपनाई जाती है? सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली। अब इनमें अंतर की कोशिश करेंगे अपन। देखिए इधर है सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली, सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली, इधर है समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली, समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली, समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। सर्वाधिक वोट पाने वाली प्रणाली और दूसरी है समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली। इस प्रणाली में, सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली में संपूर्ण देश को छोटे छोटे निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है। संपूर्ण देश को छोटे छोटे निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है, निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है।
फिर से देखें, सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली, इसके बाद में समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली। इस प्रणाली में, कौन सी प्रणाली में, सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली में संपूर्ण देश को छोटे छोटे निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है और इधर इस प्रणाली में पूरे देश को भी एक निर्वाचन क्षेत्र गिना जा सकता है या फिर बहुत बड़े भौगोलिक क्षेत्र को एक निर्वाचन क्षेत्र माना जाता है। इसी प्रकार इस प्रणाली में विजयी उम्मीदवार को वोटों का बहुमत प्राप्त होना जरूरी नहीं है। विजयी उम्मीदवार को वोटों का बहुमत मिलना जरूरी नहीं है, लेकिन इधर विजयी उम्मीदवार को वोटों का बहुमत मिलना जरूरी है। इसमें पार्टी में प्राप्त मतों के अनुपात में कम या अधिक सीटें मिल सकती हैं। इसमें सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली में पार्टी को मतों के अनुपात में कम या अधिक सीटें मिल सकती हैं, लेकिन इसमें कम या अधिक सीटें नहीं मिलती, बराबर सीटें मिलती हैं। इसमें पार्टी को वोट दिया जाता है। समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली में पार्टी को वोट दिया जाता है, जबकि सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली है इसमें प्रत्याशी को वोट दिया जाता है। यूनाइटेड किंगडम और भारत में सर्वाधिक जीत वाली प्रणाली को ज़्यादा देखा जा सकता है और इजराइल और नीदरलैंड में समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को ज़्यादा देखा जा सकता है। अब है इजराइल में समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली। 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 इजराइल में चुनाव के लिए समानुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली को अपनाया गया है। इजराइल में मतगणना के पश्चात प्रत्येक राजनीतिक दल को संसद में उसी अनुपात में स्थान दिए जाते हैं जिस अनुपात में उन्हें मतों में हिस्सा मिलता है। प्रत्येक राजनीतिक दल चुनाव से पूर्व अपने उम्मीदवारों की एक प्राथमिकता सूची जारी करता है तथा अपने उतने ही प्रत्याशियों को सूची में से चुन लेता है जितनी सीटें उसको प्राप्त होती हैं। यही व्यवस्था है इजराइल के समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली की। और इस प्रणाली में इजराइल में सीमित जनाधार वाले छोटे राजनीतिक दलों को भी विधायिका में कुछ प्रतिनिधित्व मिल जाता है, यानी कि छोटी पार्टियों को भी इसमें कुछ स्थान मिल जाता है। विधायिका में स्थान पाने के लिए कम से कम 1.5% मत हासिल करना जरूरी है। ये इजराइल की एक विशेषता है। धन्यवाद।